कि नमस्कार प्रवाज अक्षिन विस्ट नेटक और आप सभी का स्वागत है किंद्री ग्रहमंत्री अमिश्या ने मोधी सरकार के तीसरे कारेकाल के पहले सौ दिन की उपलब्दियां गिनाते वे कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के नेतर्थ में भारत विक्सित दे प्रवाज और इस तोरान खरी फसलों के लिए नियूंतम समर्तन मूले बढ़ाया गया प्याज और बास्मती चावल पर नियूंतम निर्यात मूले हटाया गया तथा कच्छे पाम सोयबीन और सूरज मुखी तेलों के आयात पर शुल्क बढ़ाया गया आमिशा ने कहा कि सर पहले तो आज प्रदानमंत्री मोदी जी का जन्मदीन है पूरे देश में कई संस्थाय जन्मदीन को सेवा पकवाडे के नाम से मनाने का नेने किया है जो हरसार कलते हैं 17 सप्टेंबर से 2 अक्तूबर ए 15 दिन देश भर के सभी जरूरत मन्द लोगों की सिवा में हमारे जैसे कई कारेकरता इसको लगाएंगे प्रदानमंत्री जी एक छोटे से गाउ के घरिब परिवार में जन्म लेकर दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र के प्रदानमंत्री बने नकेवल प्रदानमंत्री बने 10 साल में दुनिया भर से 15 अलग अलग राष्ट्रों ने इनको अपना सर्वोच पुरसकार देकर नकेवल प्रदानमंत्री जी हमारे देश का गोरोव बड़ाया है अदेश की 140 करोड की जन्ता बहुत मन के साथ इनके दिरगायूस के लिए प्रभू प्रातना कर रही है मैं और असुनी जी भी वो प्रभू प्रातना के साथ अपने आपको संबद्न करते हैं मित्रो आज की प्रेस्वारता मोदी जी की तीसरी सरकार के पहले 100 दिन के कामकाज पर आपको सुचना देने के लिए बुलाई गई है जैसा आप जानते हैं लगातार 10 साल भारत के विकास को समर्पित भारत की सुरक्षा को समर्पित और भारत के घरीब गोके कल्यान को समर्पित सरकार चलाने के बाद इस आम चुनाओं में तीसरी बार भारतिय जनता पार्टी को और हमारे साथिय दलो को सरकार बनाने का एक जनादेश सरकार ने दिया इसके परिणाम सरुप साथ साल के बाद पहली बार कोई एक नेता तीसरी बार अपनी घोषणा के साथ देश का प्रधानमंत्री बनकर देश का नेत्रू तो कर रहा है साथ साल के बाद पहली बार इसमें रादितिक स्थीरता का माहोल आया है और नित्यों के सातत्यों को भी हमने अनुभव किया है और नित्यों की दिशा नित्यों की घती और नित्यों को क्रियानवयन करने की सटिकता ये तीनों दस साल तक बरकरार रखकर ग्यारवे साल में प्रवेश करना मैं मानता हूँ बहुत कठीन है दुनिया के कई देशों में भी देखागा जहाँ एक प्रकार से वाइबरंट लोकतंत्र है वहाँ पर ऐसे बहुत कम ही उदान दिख्याई पड़ते हैं और इसका कारण है कि दस साल में देश की बाहरी सुरक्षा देश की आंतरिक सुरक्षा और देश की रक्षा प्रणाली इसको मजबूत करकर एक सुरक्षित भारत बनाने में नरेंद्र मोदी सरकार ने बहुत बड़ी सफलता मोदी जी के नित्रूत में प्राप्त की है सिक्सा के अंदर आमुल चूर परिवर्तन, हमारे चीर पुरातन सिक्सा सैक्सिनिक मुल्यों को समाहित करते हुए हमारी भासाओं को गवरनवाईत करते हुए और आधूनिक से आधूनिक सिक्सा को समाहित करते हुए नई सिक्सानिती लाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है जब मेकिन इंडिया का नारा दिया गया काफी लोग इसका मखोल उडाते थे मगर आज मैं बहुत फक्र के साथ कह सकता हूँ कि भारत पूरी दुनिया में उत्पादन का सबसे चहता कैनर बन चुका है और यह वास्तविक्ता है हमारी डिजिटल इंडिया की योजना को दुनिया के कई देश समधना भी चाते हैं स्विकारना भी चाते हैं और उसको अपने विकास का आधार भी बनाना चाते हैं इकोनोमी के 13 के 13 पेरामिटर्स में चाहे बैंकिंग हो, चाहे मुद्रास्पीत हो, चाहे विकासदर हो हर पेरामिटर में हमने डिसिप्रिन लाई हैं और प्रगती भी की हैं अंतरिक्स के खेत्र में आज सभी लोग भारत का अंतरिक्स के शित्र में भरवी से उजवल है इसको एकनोलेज करते हैं दस बर्स में आजादी के बाद पहली बार दुनिया ने रीड की हड़ी वाली विदेशनिती को देखने का मौका मिला है भारत की विदेशनिती में मेरे जैसे कई लोगों को रीड की हड़ी दिखाई नहीं पड़ती थी अब भारत की विदेशनिती में रीड की हड़ी दिखाई पड़ती है दस साल में देश के साथ करोड गरीबों को एक ही दस साल में घर, सोचाले, गैस, पीने का पानी, बीजली, पांच किलो मूद का नाज और पांच लाग तक की स्वास्त की सुवेधायें देने का काम नरेंदर मोदी जी ने किया है और हमें लक्स लेकर चले हैं कि अग्री बार जब चुनाओ में जाएंगे इस देश में कोई व्यक्ति घर बगर का नहीं होगा अमरुत काल का जब वर्स आया, मैं इसका साक्से हूँ कई सारे सुझाव आये थे और मोदी जी ने हमेशा की तरह अपनी अनूठी स्टाइल से अमरुत काल के वर्स को इस तरह से मनाया कि जब अमरुत काल का वर्स समाप्थ हुआ तो अमरुत काल सुरू हुआ और 140 करोड लोग 2047 में महान भारत की रतना के संकल्प के साजिदार बने और भारत के विकास की यात्रा के भी साजिदार बने एक प्रकार से 140 करोड की जनता को इतने महान लक्स के साथ जोड़ना एक बहुत वड़े विश्वस्तियता का प्रमान है जो मोदी जी में देश की जनता देखती है तीसरे मेंडेट के बाद सो दिन समाप्त हो रहे हैं सो दिन में लगबग लगबग 15 लाग करोड रुपय की परियोदनाओं को चालू किया गया है सो दिन को मैंने 14 स्तमगों में बाटा है मैं एक एक करकर सब के लिए कुछ न कुछ कहना चाहूंगा इंफ्रास्ट्रक्चर का जहां तक सवाल है सो दिन में 3 लाग करोड की परियोदनाओं हमने गोसित भी किये इंप्लिमेंटेंटेंशन भी शुरू हुआ है महराश के वदवान में 76,000 करोड की लागत से मेगा पॉर्ट वनेगा जो पहले दिन से ही विश्व के 10 प्रमुक बंदर गाहों में सामिल होगा 49,000 करोड की 25,000 अनकनेक्टेड गाहों को जोडने की योजना ए योजना 100 की आबादी वाले गाहों को भी जोडेगी तो एक प्रकार से मजले, तोले और आदिवासी क्षेत्रों की छोटी वसाहतों को भी अब रोड से बारमासी करेंक्टीद दी जाएगी 50,600 करोड की लागत से भारत के बड़े रोडों को भी बढ़ाने का नेनाय नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है वारानसी में लाल बादूर सास्त्री इंटरनेशनल एरपोर्ट पस्यम मंगाल में बागदोगरा बिहार में बिहिटा में उन्नयन और अगत्ती और मिनी कोई में नवी हवाई पट्टी बना कर परियतन को बड़ावा देने के लिए आगे बड़े हैं बैंगलोर मेट्रो के फेज तीन पुने मेट्रो धाने इंटिग्रर रिंग मेट्रो और कई सारे मेट्रो के प्रोजेक्ट भी हमने इस वादीन में आगे बड़ा है किसानों को और कुशी का जहां तक सवाल है सत्तरवी की प्रदान मंत्री किसान सन्मान इस लाग किसानों को तीन लाग करोड रूपया वित्रित किया गया है खरीब फसलों का MSP बढ़ाया गया है मैं MSP पर जरूर कहना चाहूंगा कि आप लोग भी आंकडों का ध्यन करियेगा UPA सरकार और कॉंग्रेस की राज्य सरकारों से कई गुणा ज्यादा MSP की खरीदी भारतिय जनता पाटी की नरेंद्र मोधी सरकार ने की है अमारी NDA सरकार ने की है यही बताता है कि सरकार किसानों के हीतों को समर्पित है मक्के से इथेनल के उत्पादन के लिए सहकारी चीनी मिलो के इथेनल उत्पादक इकाईयों का मल्टी फिड इथेनल इकाईयों में डुपान तरण किया गया है अब वुना केवल गन्ने के रस से मक्के से भी इथेनल उत्पाद कर पाएंगे तो जीस वक्त देश में चीनी की जरूर्यात होगी तब गन्ने का रस का उपयोग नहीं होगा मक्के का उपयोग होगा और चीनी ज्यादा होगी तब चीनी के रस से इथेनल बनेगा हमने प्याज और बासमती चावल की नियुन्यतम निरियात मुल्य MEP को हटा दिया गया है प्याज पर निरियात सुल 40 प्रतिसत से 20 प्रतिसत करा है और एग्री शोर नाम का एक नया फंड लॉंच करने का भी हमने काम किया है मध्यमवर्ग को भी इसोब दिनों में कई सारी राहत दी गई है टेक्स राहत 7 लाग तक की आई पर अब कोई टेक्स नहीं लगेगा वन रैंक वन पेंसन का तीसरा वर्ज संसकरन लागू कर दिया गया है और तीन करोड घर प्रदानमंत्री आवास योधना के तहट स्विक्रूत किये गए हैं सहरी योधना के तहट एक करोड घर और ग्रामेड इलाकों में दो करोड घर प्रदानमंत्री सुर्यगर मुप्त बिजली योधना एक प्रकार से 2024 के बीच धाई लाक से ज्यादा गरों में सहर उर्जा का सिट्रिम अब तक लग चुका है एक अनूठी योधना है जिससे मध्यमवर के परिवारों का बिजली का बिलतो मुप्त होई जाता है साथ में सवर उर्जा के हमारे लक्स की पूर्टी के लिए भी वो कंट्रिब्यूट करते हैं PMEBUS सिवा Environment Friendly System तयार करने के लिए लगबग 3400 करोड की सहायता से हमने PMEBUS सिवाओ की स्विकृति दी है और स्टार्ट अप को वित्ति रहत और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट अप पर 31% का बोज डालने वाले एंजल टेक्स को समाप्त करने का भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने दिया है नेशनल इंडस्ट्रियल कोरिडर डेवलोप्मेंट पोग्राम के तहर बार इंडस्ट्रियल जॉन बनाये जाएंगे वो कहीं न कहीं बड़े नेशनल हाइवे से लिंक होंगे इसके आसपास होंगे नेशनल इंडस्ट्रियल कोरिडर डेवलोप्मेंट पोग्राम के तहर बारा इंडस्ट्रियल जॉन देश के हरक शेत्र में बनाने का हमने नेनए किया है सबसे महतवपूर नीने मद्यमवर के लिए मुद्रा रून की सिमा दस लाग से बढ़ा कर बीस लाग कर दी गई है पुराने रून का जिन्होंने सफलता पुर्वक भुकतान किया है वो सभी को इसका फाइदा मिलेगा MSME के लिए क्रेडिट गारंटी स्कीम सुरू की गई छोटे व्यापारियों और छोटे उद्यम्यों को बिना गारंटी से इससे रून मिल पाएगा और उनके व्यापार को नई सरलता और सामर्थ दोनों मिलेगा ससक्त युवा ये किसी भी देश के विकास की प्राथमिक सर्त है दो लाख करोड के PM पेकेज की घुशना हमने की है जो पांच साल में चार करोड दस लाख युवाओ को इसका लाब पहुँचने वाला है एक करोड युवाओ को टॉप कंपनी में इंटर्ण सीप के अउसर एलाउंस और एक मुस्त सहायता रासी देने का भी नेनय हमारी सरकार ने किया है केंद्र सरकार ने भी लगबग लगबग कई हजार नियुक्तियों की घुशना की है कैपिटल एक्स्पेंडिचर को बढ़ा कर 11,11,000 करोड तक पहुचाना यह अपने आप में एक मिल का पत्थर है इससे कई युवाओ को रोजगारी के नए अवसर पैदा होंगे और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी मजबूत होगा PLI स्कीम और 12 इंडेस्ट्रिल जौन के विकास से भी तजग्य युवाओ की नौकरियों का स्रूजन होगा स्टार्ट अप और MSME के लिए जो वित्य प्रोस्ताहन हमने दिया है वो भी युवाओ के लिए कारगर साबित होने वाला है दिन डायल अंतियोदय युदना के तहट 10 करोड से अधीक महिलाओ को संगठीत कर 90 लाक से अधीक स्वयम सहायता जूत बनाए गए हैं और लगपती दिदी युदना के तहट 11 लाक नई लगपती दिदियों को ये 100 दिन में प्रमान पत्र दिया गया है एक करोड से अधीक लगपती दिदियां पतिवर्स एक लाक रूपया सालाना कमाई कर रही हैं ये महिलाओ के लिए एक लाक का रासी एक स्वपन मना जाता था आज हो स्वमान के साथ अपना जीवन जी दे इसके साथ परियटन दिदियों जो गाईड का काम करेगी परियटन मित्रों और ड्रौन दिदी के माध्यम से सेल्प हेल्प ग्रूप और युवाओं को परियतन से जोडने का काम भी हमने किया है प्रदान मंत्री जन जातिये उन्नत ग्राम अभियान इसके तहट 63,000 जन जातिये गाउं का पून विकास किया जाएगा जिसे 5 करोड आदिवासियों की अर्थिक स्तिती में सुधार आएगा ये युदना के तहट गाउं को प्राथमिक जरूरियातों से और प्राथमिक सुविदाओं से संपून यूक्त किया जाएगा अनुसरी जन जाति के दिव्यान व्यक्तियों के लिए 3,000,000 नए पहचान प्रत्र एक अभ्यान चलाकर एक 100 दिन में दिये गए एक लव्य मॉडल आवासियों विद्यालय एक नए पहलूओं के साथ नए आयामों के साथ फिर से इंट्रिडूज हो रहा है वकप संसोधन विद्याइक 2024 वकप संपत्यों के प्रबंधन और संडक्षन और उसके दुरूपयोग तिनों के कमिटेड है और आने वाले दिनों में पाहलामेंट में इसको पारित किया जाएगा आयुशमान भारत योधना आजदेश के कई करोड लोगों के जीवन का सरल जीवन का आधार मनियूँ है पांच लाग तक का स्वास्त से जुड़ा सभी खर्चा एंडिये की नरेन रमोधी सरकार उठा रही है और ये प्रदान मंत्री जी का बड़ा महतो कांक्सी पोग्राम है अब जैसा हमने हमारे गोशना पत्र में वादा किया था सत्तर वर्स या उससे अधीक आयू के सभी वुरुद्ध नागरिकों को पांच लाग तक का मुप्त कवरेज दिया जाएगा इसमें जो घरीब घर में सत्तर साल से अधीक वाले लोग हैं उनको अपने काड के अलावे और पांच लाग दिया जाएगा तो उनका कवरेज एक प्रकार से दस लाग तक किया जाएगा करीब करीब साड़े चार करोड परिवारों के छे करोड वरुद्ध नागरिकों को इसका फाइदा मेगा इसमें आई की कोई सिमा नहीं रखी गई 75,000 नई मेडिकल सीटे बढ़ा कर हम मेडिकल एजुकेशन के लिए विदेश पर की निर्भरता को लगबग लगबग समाप्त कर देंगे हमारी पूरी रिक्वार्मेंट एप 75,000 सीट बढ़ने के साथ ही पूरी हो जाएगी और इसके लिए हमने 3 साल का लक्स रखा है यह में ठीका करन के लिए उसको डिजिटल बनाने के लिए यूविन पॉर्टल भी यही 100 दिन में सुरो किया गया और देश के डॉक्टर की एक सेंट्रलाइज रिपोजटरी बनाने का काम भी इसी 100 दिन में हुआ है 23 अगस्त को पहला अंतरिक्स दिन मनाया गया है इससे कीसोरो को और युवाओ को अंतरिक्स के शेत्र में रूची लेने के लिए प्रोचसाहन देने के लिए और उनका हैंड होडलिंग करने के लिए धेर सारी योधना इस सुरू की गई अंतरिक्स टार्टप के लिए 1000 करोड के वेंचर कैपिटल फंड की योधना भी हुई आपदा प्रबंदन के लिए राष्टियत डेटाबेज और ग्रामिन भूमी रेकोर्ड के लिए भूवन पंचायत पोर्टल भी सुडू किया गया सेमिकंडक्टर गुजरात के सानन में सेमिकंडक्टर की 21 थापित की गई और मैं आपको बड़े विश्वास के साथ बताता हूँ कि आने वाले दस सालों में भारत सेमिकंडक्टर के क्षित्र में एक बहुत बड़ा प्लेयर बनके उभरेगा लॉइन ओडर का जहां तक सवाल है पुराने बिटिसरों ने बनाये हुए अपराधिक कानूनों को बदल कर एक जुलाई दोजार चौबीस को तीन नए कानून इंप्लिमेंट किये गए भारतिय दंड सहिता, भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिय शाक्स अधिनियम ये तीनो criminal justice system के पूर्ती करने वाले कानून आने वाले दिनों में हमारी criminal justice system को न केवल लोक भोग्य बनाएंगे, लोगों को नियाय मिलने का एक सरल रास्ता होगा, समय पर नियाय मिलने की सरुवात होगी और मैं बड़े विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि तीन साल के बाद जब इसका complete implementation समाप्त होगा हम दुनिया में सबसे अधुनिक criminal justice system रखने वाले देशों में से एक बन जाएंगे सहरी बाड प्रबंदन के लिए 6350 करोड लुपिय की नई योदना देश में पहली बार लाई गई लदाख में पांच नई जिले बनाए गए 25 जुन को समविदान हत्या दिन मनाने का फैसला करकर आने वाली पीडी को emergency जैसे काले दोर से देश को न गुजरना पड़े इसलिए जागरूत करने का एक हमेशा के लिए प्रयास करने का नेन लिया गया पुर्वत्तर में हाइड्रो इलेक्ट्रो परियोदनाओं की मनजुरी दी गई लगबक 41 करोड उपिया के साथ और राष्ट्रिय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को सेकंट रिज को भी सुरू कर दिया गया मित्रो पियम मोदी जी का यूद के बीच में रूस और यूक्रेन की महत्वपूर यात्राओं पूरी दुनिया आस के साथ नजर गड़ा कर बैठी है पहली बार भारत में इनोशको की विश्व धरोहर समीति की बैठक हुई आने वाले दिनों में इससे हमारी कई धरोहरों को वापिस लाने में हमें बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है आपदा प्रबंदन अधिनियम इसको दोजार चौबीस में लोकसभा में पेस किया गया है और मैं मानता हूँ कि अर्बन फ्रड मेनेजमेंट अगनी समन सेवाएं ग्लेसियर जिल्वी स्पोर्ट फ्लड और अन्यट डिजास्टर के मिटिगेशन के हितु यह जो आपदा प 554 करोर की योधिना भी इस सब विशिष्ट आपदाओं के लिए मिश्चित किये गए हैं चार सतंबर को 35 सालों के संगर्स के बाद त्रिपूरा में एनलेप्टी और एटी टीएप के साथ 37 समझोता किया गया है मानस हेल्प लाइन नार्कोटीक्स की रोगदाम के लिए और साइबर अपराद के लिए सस्पेक्ट रजिस्ट्री भी तैयार की जाएगी इतना सारा जो काम उसको अंजाम देने में सफलता मिली है उसका कारण है जब हम चुनाओं में गए रादनितिक पार्टियां और चुने हुए प्रतिनितितों चुनाओं में गए थे परन्तु मोदी जी ने चुनाओं के छे मेंने पहले ही बीरोक्रसी को एक काम दिया था कि पाइपलाइन में जितनी भी चीज़े पड़ी है जो भी नई सरकार आएगी उसके लिए समाप्त करकर रखे जिससे देश के विकास के घती में बाधान उत्पन हो इसी का परिणाम ह है कि ये लगबग लगबग लाखो करोडों के काम सो दिन के अंदर ही हम कैबिनेट तक की पूरी प्रोसीजर और कई जगे तो टेंडरिंग भी समाप्त कर चुके हैं इसके कारण देश की विकास की गती न केवल बढ़ेगी देश सुरक्सित संपन होगा और नई सिक्सा नि अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बैल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके